गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आपको सेकंड क्लास में हिंदी का पार्ट थ्री संतोष धन समझाऊँगी। आज हम लोग अपना रिवीजन टेस्ट कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं, आज हम नया चैप्टर पढ़ रहे हैं क्योंकि आप जानते हो सेवनटीन से आपके यूटी स्टार्ट होंगे तो अभी हमारे पास इनफ टाइम है और बहुत सारे रिवीजन हम कर चुके हैं। तो आज हम थर्ड चैप्टर को पढ़ लेते हैं, इस वीक में हम लोग नया चैप्टर पढ़ेंगे और अगले वीक में हम वापस अपना रिवीजन कंटिन्यू करेंगे। तो देखिए आप, किसी शहर में एक बहुत प्रसिद्ध और धनी सेठ रहता था। उसके पास सभी सुख साधन थे, लेकिन वो हर समय चिंता में डूबा रहता था। वो इतना धन कमाना चाहता था कि कई पीढ़ियों तक उसका धन खत्म ना हो। यानी किसी शहर में एक बहुत ही प्रसिद्ध माने मशहूर और पैसे वाला धनी मतलब पैसे वाला सेठ रहता था, लेकिन फिर भी उसे हर समय चिंता लगी रहती थी। क्या चिंता थी कि वो इतना धन कमाए जिससे उसकी कई पीढ़ियाँ उसे खर्च करें और फिर भी उसका धन खत्म ना हो। एक दिन उसके शहर में एक संत पधारे। संत मतलब साधु। वे बहुत ही ज्ञानी थे। ज्ञानी मतलब विद्वान। उनके आशीर्वाद से भक्तों की सभी इच्छाएँ पूरी हो जाती थी। यानी उनकी जो आशीर्वाद से सारे भक्त जो चाहते थे उनकी सब इच्छाएँ, सब कामनाएँ पूरी हो जाती थी। सेठ ने सोचा कि मैं भी संत से मिलकर अपनी चिंता दूर कर लेता हूँ। तो उसने क्या सोचा सेठ ने कि मैं जाऊँ अब साधु संत से मिलकर के अपनी चिंता को दूर कर लेता हूँ। इसलिए वो संत की सेवा में उपस्थित हुआ। उपस्थित मतलब हाजिर। संत को सेठ का व्यवहार अच्छा लगा और वे उसे आशीर्वाद देते हुए बोले, तुम्हारी हर इच्छा पूरी हो। यानी उनको उसका व्यवहार बहुत अच्छा लगा और वे उसे आशीर्वाद देते हुए क्या बोले कि तुम्हारी हर इच्छा पूरी हो। अभी कुछ क्षण ही बीते थे, माने कुछ पल ही गुजरे थे कि संत बोले, पर सेठ तुम्हें अपनी इच्छा पूरी करने के लिए एक काम करना होगा कि आपको अगर अपनी इच्छा पूरी करना चाहते हैं तो उसके लिए एक काम करना होगा। तो क्या काम करना होगा देखिए, सेठ बोला, आज्ञा कीजिए महाराज, मुझे क्या करना होगा? तो संत ने सेठ से कहा कि तुम्हारे पड़ोस में एक गरीब परिवार रहता है, पहले उस परिवार के लोगों को भोजन दे आओ कि तुम्हारे पड़ोस में जो गरीब फैमिली रहती है, आप पहले जाओ और उनको खाना देकर आओ। भोजन मतलब खाना। सेठ तुरंत अपने गरीब पड़ोसी के पास गया। वहाँ उसने देखा कि एक महिला एक लड़की के साथ टोकरियाँ बना रही है। यानी वो जो उसका गरीब पड़ोसी परिवार था वो वहाँ उसके पास गया और वहाँ उसने क्या देखा कि वहाँ पर एक औरत और एक लड़की साथ में टोकरियाँ बना रहे हैं। उसने टोकते, उसने उसे टोकते हुए सेठ बोला, बहन जी मैं आपके लिए भोजन लाया हूँ। यानी उस औरत को टोकते हुए वो बोला कि बहन जी मैं आपके लिए खाना लेकर आया हूँ, मेहरबानी करके यानी कृपा करके आप इसे ले लीजिए। यानी ये जो भोजन है आप इसको ले लीजिए। सेठ की आवाज़ सुनकर उस महिला ने कहा कि भाई आज का भोजन तो मेरे पास है, इसलिए मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। यानी सेठ की आवाज़ जब सुनी उस औरत ने तो वो क्या बोली कि भाई आज का खाना तो मेरे पास है और मुझे ये नहीं चाहिए। तो सेठ बोला, इसे कल के लिए रख लीजिए। तो वो बोला, कोई बात नहीं, अगर आज के लिए खाना है आपके पास तो आप इसे कल के लिए रख लो।
तो वो क्या बोली, भाई मुझे कल की चिंता नहीं, कहीं ना कहीं से मुझे कल भी काम मिल ही जाएगा। तो वो क्या बोली कि मुझे कल की कोई चिंता नहीं है, तो जिस तरह ईश्वर मुझे आज काम दे रहा है, मुझे कल कल भी कहीं ना कहीं से काम मिल ही जाएगा। ऐसी बातें सुनकर सेठ की समझ में आ गया कि गरीब होने पर भी ये परिवार कितना संतोष्टि, संतोषी मतलब संतुष्ट और सुखी है। यानी ये गरीब हैं फिर भी इनको कल की चिंता नहीं है, और मैं इतना धनवान होने के बाद भी ये चिंता कर रहा हूँ कि मेरे पास इतना धन होना चाहिए कि मेरी कई पीढ़ियाँ खर्च करें और वो ख़त्म ना हो। तो उसको समझ में आ गया कि संतोष ही सबसे मूल्यवान धन है, यानी संतुष्टि जो हमारे मन की होती है वही सबसे कीमती दौलत है। तो ये आई होप कि ये चैप्टर सबको समझ में आ गया होगा। तो अब हम इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो एक्सरसाइज में सबसे पहले यहाँ आठ शब्द अर्थ दे रखे हैं जो मैंने आज को आपको होमवर्क में करने दिए हैं, तो आप इसे फेयर कॉपी में करेंगे। इसके बाद यहाँ चार ये प्रश्न उत्तर हैं, तो ये चारों मौखिक प्रश्न, और इसके बाद ये खा नंबर पर जो चार क्वेश्चंस हैं इनको आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे। तो ये मैं सॉल्व करके यहाँ पर भेज रही हूँ आपको पीडीएफ बनाकर। तो आपको करने का तरीका बहुत सिंपल, जैसे मैं हमेशा कराती हूँ। सबसे पहले डेट डालेंगे, फिर उसके बाद चैप्टर का नंबर, चैप्टर का नाम, और उसके बाद में फिर आप ये शब्द अर्थ हेडिंग डालने के बाद ये सारे आठ के आठ शब्द यहाँ शब्द के नीचे लिखेंगे और जो अर्थ है उसको यहाँ अर्थ के नीचे लिखेंगे, बिल्कुल तरीके से। फिर इसके बाद प्रश्न उत्तर मैं एक बार आपको पढ़ के बता देती हूँ। तो देखिए प्रश्न वन में है आपका, कौन सदा चिंता में डूबा रहता था? तो इसमें इसका क्या आंसर होगा आप जानते हैं, सेठ सदा चिंता में डूबा रहता था। दूसरा देखिए, सेठ के शहर में कौन पधारे? तो सेठ के शहर में एक संत पधारे। तीसरा है, सबकी इच्छाएँ कैसे पूरी हो जाती थीं? तो देखिए संत के आशीर्वाद से सबकी इच्छाएँ पूरी हो जाती थीं। चौथा देखिए, सेठ के पड़ोस का परिवार कैसा था? तो सेठ के पड़ोस का परिवार गरीब था। फिर इसके बाद जो खा नंबर पर क्वेश्चन आंसर दिए हैं तो हम उनको करेंगे। तो मैंने फाइव नंबर डाल दिया है इसको, तो आप यहीं से करना शुरू कर देंगे। इसी के नीचे अगर आपके पेज में जगह है, नहीं तो अगले पेज पर करेंगे। तो देखिए, सेठ हर समय चिंता में क्यों डूबा रहता था? तो देखिए इसका आंसर होगा, सेठ अधिक धन कमाने की चाह में हर समय चिंता में डूबा रहता था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, सेठ संत के पास क्यों गया? तो इसका आंसर आप लिखेंगे, सेठ अपनी चिंता दूर करने के लिए संत के पास गया। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए सेवन्थ, संत ने सेठ को क्या आशीर्वाद दिया? तो संत ने सेठ को आशीर्वाद देते हुए कहा, तुम्हारी हर इच्छा पूरी हो। लास्ट वन क्वेश्चन है आपका, जब सेठ अपने पड़ोसी के यहाँ गया तो उसने क्या देखा? तो आंसर में आप लिखेंगे, जब सेठ अपने पड़ोसी के यहाँ गया तो उसने देखा, इतना तो आपके प्रश्न में ही है कि एक महिला एक लड़की के साथ टोकरियाँ बना रही है। आई होप कि सबको समझ में आ गया होगा और ये सारा होमवर्क आपको अपनी फेयर नोटबुक में करना है। Thank you.